digi4t3ch में आप सभी का स्वागत है। आज मैं आपको LineageOS का जो नया बिल्ड आया है उसका रिव्यू देने वाला हूं। इस वीडियो पे हम आगे बढ़ेंगे, उससे पहले digi4t3ch को आपको सब्सक्राइब कर लेना है, बेल बटन दबाना है, नोटिफिकेशन आइकन क्लिक कर लेना है। साथ में आपको सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करना है, डिस्क्रिप्शन चेक करना है, आई बटन चेक करना है, वीडियो पूरा वॉच करना है बिना स्किप और फॉरवर्ड के। आई बटन डिस्क्रिप्शन चेक करें, साथ में सोशल प्लेटफॉर्म पे फॉलो करें। ये जो बिल्ड आया है ये नया बिल्ड है LineageOS का। आपको ये जो बिल्ड मिलेगा ये 12.1 बेस्ड बिल्ड मिलने वाला है, 13 तो नहीं है, उसके लिए थोड़ा सा पेशेंस आपको और दिखाना है, बट काफ़ी जल्दी आपको एंड्रॉयड 13 का भी बिल्ड मिल जाएगा। प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें, शेयर करें और कमेंट ड्रॉप करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अब हम आते हैं अपने वीडियो पे। ये जो हमारा डिवाइस है इसका नाम है Xiaomi Redmi Note 4, code name Mido, Android 12L, 12.1, 12S, जो भी आप इसे नाम देना चाहते हैं। LineageOS version जो है वो है 31 अगस्त 2022 का बिल्ड है, जिसमें आपको सिक्योरिटी पैच मिल जाएगा 5 अगस्त 2022 का। सिक्योरिटी पैच के साथ अब आप बात करते हैं वेंडर पैच की, तो 5 फरवरी 2022 का आपको वेंडर पैच देखने को मिल रहा है। केवल LineageOS ही है जिसमें आपको लगभग 6 महीना पुराना सिक्योरिटी पैच देखने को मिलता है वेंडर कैटेगरी पे। ध्यान रखिए, मैं वेंडर की बात कर रहा हूँ, बाकी में तो आपको एक डेढ़ साल पुराना देखने को मिलता है और किसी किसी में तो इसे हाइड ही कर दिया जाता है कि वेंडर पैच आपको क्या मिला है। Kernel जो है हमेशा की तरह 4.9.326 यानी कि इम्प्रूव्ड Kernel देखने को मिला है। ज़ीलॉस का Kernel दी बेस्ट होता है मार्केट में, मैक्सिमम ऑपरेटर्स इन्हीं का Kernel यूज करते हैं। कस्टम रोम के ट्री के लिए भी ज़ीलॉस का बहुत ज़्यादा सपोर्ट रहता है, काफ़ी डेवलपर इन्हें thanks भी करते हैं ट्री डेवलपमेंट के लिए और इनके Kernel को यूज करने के लिए। ये जो बिल्ड है आप देख लीजिएगा, बिल्ड डेट आपको दिख रहा है 31 अगस्त का है। LineageOS हमेशा से अनऑफिशियल है, बट ये अनऑफिशियल का सबसे बेस्ट रोम है, इससे बेस्ट रोम कुछ नहीं आता है मार्केट पे। अनऑफिशियल होने के बावजूद ये एक ऐसा रोम है जो ऑफिशियल को भी टक्कर दे देता है अपने ओटीए अपडेट के मामले में, परफॉर्मेंस में, बैटरी बैकअप में, और जो भी फीचर्स वाइज जो इन्हेंसमेंट है वो ओटीए में इतनी फास्ट मिलती है, इतनी फास्ट इसकी अपडेट आती है कि ऑफिशियल रोम भी इस पे इसका कंपटीशन नहीं कर पाता है। अब हम आते हैं अपने रोम के यूआई इंटरफेस पे। तो यूआई इंटरफेस आपको मालूम है, ये हमारा डिफॉल्ट वॉलपेपर होता है LineageOS 19.1 का। अब जो एंड्रॉयड 13 आएगा जिसका लीनेज वर्जन 20.0 होने वाला है, वो भी हमें जल्द देखने को मिलेगा। बिल्ड स्टार्ट हो चुका है, बट जब ये आ जाएगा तब मैं उसका रिव्यू आपके पास ले आऊंगा।
ये जो वनीला रोम है LineageOS 19.1 का, इसमें मैंने यूज़ किया है माइंड जी ऐप। तो आपको लिंक मिल जाएगा, डाउनलोड कर लीजिएगा आप और इंस्टॉल कर लीजिएगा जी ऐप। अब बात करते हैं ऐप्स की, तो आप देख लीजिएगा ऐप LineageOS में हमेशा से आपको AOSP डालर मिलेगा, जिसकी मदद से आप कॉल रिकॉर्डिंग कर पाएंगे। प्ले स्टोर सर्टिफाइड मिलेगा, गूगल फोटोज अनलिमिटेड स्टोरेज के साथ आएगा, ग्राफीन ओएस कैमरा सिस्टम मिलेगा, बेसिक गैलरी ऐप दिया गया है जो अच्छे से काम करता है, रेडियो ऐप में भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, फाइल मैनेजर भी अच्छे से काम कर रहा है। इसके साथ इस पे आप पोर्टिंग ऐप भी यूज कर सकते हैं बिना किसी प्रॉब्लम के। मी रिलेटेड पोर्ट ऐप भी मैं टेस्ट कर चुका हूं। अब बात करते हैं ग्राफीन ओएस के कैमरा का। इसमें 4K 60 FPS enable करके दिया गया है, बट आप 4K 30 FPS पे ही कैमरा सेटिंग रखें, जिससे आपका फोन हीट नहीं होगा, लैग नहीं होगा और ग्लिच नहीं आएगा। बात करते हैं जी कैम की। जी कैम भी आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। मैंने जी कैम टेस्ट कर लिया है। जी कैम में भी आपको स्लो मोशन मिल जाएगा, लेकिन स्लो मोशन के लिए आपको सेटिंग रखना है 1080p 30 FPS का, तभी आपका स्लो मोशन काम करेगा। अदरवाइज आपका कैमरा ऐप बार बार क्रैश करेगा जब भी आप स्लो मोशन क्लिक करेंगे। तो ध्यान रखिएगा, मोस्ट प्रोबेबली आपको बता रहा हूँ, स्लो मोशन का आपको सेटिंग सेट करना है 1080p 30 FPS। इसके अलावा स्लो मोशन कोई भी और सेटिंग्स पे नहीं काम करेगा। और जी कैम जो है उस पे आप एस्ट्रोफोटोग्राफी, नाइट साइट, पैनारोम और one X two X zoom वाली भी फीचर्स हैं, ये सब भी फीचर्स आप कर, यूज कर सकते हैं। नाइट साइट भी यूज कर लीजिएगा। 4K 30 FPS पे भी आप नॉर्मली वीडियो रिकॉर्ड कर सकते हैं, बट केवल स्लो मोशन के लिए आपको ध्यान रखना होगा। ये जो रोम है इस पे आप देख सकते हैं, एक में मैंने डार्क थीम अप्लाई किया है, एक में व्हाइट थीम अप्लाई किया है। Physical navigation button light working मिलता है आपको। Call recording, wifi, hotspot, screen cast, Chrome cast, जो भी आप वर्डिंग बोलना चाहते हैं सब कुछ काम है, करता है। बैटरी बैकअप एक्सीलेंट होता है हमेशा की तरह LineageOS पे कोई भी प्रॉब्लम बैटरी रिलेटेड नहीं आता है। पोर्टिंग ऐप का चल रहा है, वॉइस असिस्टेंट भी काम कर रहा है, साथ में बहुत सारे सेटिंग्स जो हैं वो अच्छे से काम करते हुए मिलेंगे आपको। और क्विक टाइल्स भी आप देख ही लीजिए किस तरीके का आपको मिलेगा। लेफ्ट साइड पे आपको गूगल पेज चाहिए तो आपको गूगल पेज भी मिल जा रहा है, और उसके बाद प्ले स्टोर आपको सर्टिफाइड मिलेगा। राइट पे जो आप ऐप इंस्टॉल करेंगे वो आएगा। इसके बाद स्वाइप अप करके अगर मैं दिखाऊं तो गेम स्पेस भी आपको यहाँ पर क्लियरली विजिबल है, दिख रहा है, और वो वर्किंग भी है। सेटिंग्स की बात कर लेते हैं हम जल्दी से। तो देखिए नेटवर्क के अंदर सब कुछ काम कर रहा है, मोबाइल डेटा, वाईफाई और हॉटस्पॉट, किसी में कोई प्रॉब्लम नहीं है। कनेक्टिंग डिवाइस के अंदर अगर हम बात करें तो इसमें कास्टिंग आराम से काम कर रहा है, ब्लूटूथ भी काम कर रहा है।
ऐप्स पे बात कर, आ, करने का कोई मतलब नहीं, ऐप्स के अंदर आपको गेम स्पेस मिल जाएगा। नोटिफिकेशन बैटरीज की बात करें तो बैटरी बैकअप अच्छा है, आपको आराम से typical one hours one day से ऊपर मिलेगा। स्क्रीन ऑन टाइम डिपेंडिंग आप क्या यूज करते हैं, बैटरी हेल्थ कैसा है उसके अकॉर्डिंग मिलने वाला है। बैक करते हैं हम इससे बाहर, और स्टोरेज जो है, स्टोरेज भी काफी अच्छा रहता है, seven point one G B, seven point two G B system consume दिख रहा है। तो आप राउंड फिगर 7.5 जीबी लेके चलिए, कुछ टेम्पररी फाइल भरते चले जाएंगे धीरे धीरे जैसे आप यूज करेंगे। और साउंड्स की बात करें तो साउंड्स पे आपको ट्रेडिशनली जो सेटिंग्स मिलता है, डायरेक्ट साउंड वो भी काम कर रहा है, ऑडियो एम्पलीफिकेशन भी अच्छे से काम कर रहा है, जिसका बेनिफिट आप आराम से ले सकते हैं। डिस्प्लेस पे आपको जो भी सेटिंग्स होना है, डार्क थीम, फॉन्ट, ब्राइटनेस और नाइट लाइट भी अच्छे से काम करता हुआ मिल जाएगा। वॉलपेपर पे आपको लीनेज में ज्यादा कलेक्शन देखने को नहीं मिलता है, ये आपको मालूम है, बट फिर भी आप थीम बेस्ड आइकॉन और इस टाइप का सिस्टम पैक, सिस्टम फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं। हैवी कस्टमाइजेशंस के लिए LineageOS नहीं जाना जाता है, but stock Android with few customizations के लिए LineageOS मार्केट में दी बेस्ट है। इससे आगे चला जाए, एसेबिलिटीज पे कुछ नहीं है, डायरेक्ट सिक्योरिटीज पे लेके चलते हैं। सिक्योरिटी पे आपको सभी तरीके का फेस, फिंगरप्रिंट, स्मार्ट लॉक सब कुछ मिल जाएगा। फोन का रोम नॉट इंक्रिप्टेड मिलने वाला है आपको। प्राइवेसीज पे कुछ नहीं है, डायरेक्ट हम आगे चलते हैं और चलते हैं सिस्टम्स पे। तो जो सिस्टम्स है इस पे आपको स्टेटस बार के अंदर थोड़े बहुत सेटिंग्स मिलेंगे, जेस्चर के अंदर सेटिंग्स मिल जाएंगे और अनऑफिशियल होने के बावजूद आपको अपडेटर मिल जाएगा। और ये अपडेटर 110% काम करता है, चाहे आप डर्टी फ्लैश ही क्यों ना करें, तो इस पे आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होने वाला है। डेवलपर ऑप्शन भी मैं आपको चेक करवा दूं तो आप देख सकते हैं 1.7 जीबी कंज्यूम हुआ है, मैंने जस्ट अभी फ्लैश आउट किया है। 1.5 जीबी आपको यूजेस देखने को मिलेगा जैसे ही आप ज्यादा से ज्यादा इसे रीस्टार्ट रिबूट देंगे। और अबाउट मैं आपको एक बार और चेक करवा देता हूं, ध्यान रखिए ये एंड्रॉइड 12 है, एंड्रॉइड 13 की बात नहीं कर रहा हूं मैं, 31 अगस्त का बिल्ड है। तो लीनेज मेरा बेस्ट ओएस है और अब हम मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो पे। Thank you.